गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स। तो ये पॉलिनोमियल का पार्ट टू है और हम इसमें अपने पिछले वाले लेक्चर को ही कंटिन्यू करेंगे। तो मैं आगे बढ़ने से पहले या क्वेश्चन की तरफ बढ़ने से पहले जो हमने अभी तक ओवरव्यू देखा उसके बारे में मैं थोड़ा सा चर्चा कर लूँ और थोड़ा सा मैं आपको ये बता दूँ कि आखिर में रियल रूट और डिस्टिंक्ट रूट ये सब होते क्या हैं। तो आप बहुत ध्यान से मेरी बात समझिएगा। मान लीजिए कि आपको एफ ऑफ एक्स अगर ए एक्स प्लस बी दिया हुआ है तो आप बोलेंगे कि ये मेरी कौन सी डिग्री है इसके अंदर। आप बोलेंगे एक्स की पावर वन सबसे ज़्यादा है, ये फंक्शन ऑफ एक्स है, तो इसका मतलब ये डिग्री वन है, तो इसका मतलब ये कौन सा पॉलिनोमियल है, लीनियर। पहली चीज़। दूसरी चीज़ आपको ये ध्यान रखनी है कि कभी भी आपको रियल रूट निकालना होता है, कभी भी आपको अगर रियल रूट निकालना होता है तो वो रियल रूट आपके कहाँ निकलते हैं, एक्स एक्सिस पे। कहाँ पे, एक्स एक्सिस पे। तो अगर आपको एक्स एक्सिस का पॉइंट निकालना होगा तो आपको एफ ऑफ एक्स की वैल्यू क्या पुट करनी होगी, जीरो। मैं क्या कह रहा हूँ आप ध्यान से समझिए। मैंने बोला zero equal to A x plus B, या हम लोग जो y equal to A x plus B लिखते हैं उसके अंदर हमें y कोऑर्डिनेट जीरो लेना होगा, तभी जाके हमारी x की वैल्यू निकलेगी। तो zero equal to A x plus B अगर आपको दिया हुआ है तो आप x की वैल्यू क्या बताते हैं, माइनस बी अपॉन ए। ठीक है, तो ये जो चीज़ कह रहा है वो ये कह रहा है कि अगर आपकी, अगर आपकी y कोऑर्डिनेट ये है और x कोऑर्डिनेट ये है और उसने आपको क्वेश्चन दिया f of x equal to, तो अगर आपको y equal to three x plus five दिया है या f of x equal to three x plus five दिया है और वो आपसे पूछ रहा है कि ये x एक्सिस को या इसके रियल रूट्स क्या हैं, तो आप बोलेंगे zero equal to three x plus five, क्योंकि आपको x रियल रूट निकालने हैं और रियल रूट आपके एक्स एक्सिस पे निकलते हैं। एक्स एक्सिस में यहाँ पॉजिटिव होता है और यहाँ निगेटिव। तो zero equal to three x plus five put करने पे आपको एक्स की वैल्यू क्या मिली, माइनस थ्री अपॉन फाइव। अब ये जो माइनस थ्री अपॉन फाइव आपका आया है, इसका मतलब x की वैल्यू क्या है, निगेटिव। तो आपका कोई वो पॉइंट असल में माइनस थ्री अपॉन फाइव और ज़ीरो आएगा। हमें मालूम है कि कोई भी कोऑर्डिनेट अगर हम दिखाते हैं तो उसके अंदर x और y हम लोग दिखाते हैं, जो हम लोग इसमें डिनोट करते हैं। दूसरी चीज़ हमें ये पता होनी चाहिए कि ग्राफिकल में ये वाली साइड हमेशा पॉजिटिव होती है वाई एक्सिस की, ये वाली साइड नेगेटिव होती है, एक्स एक्सिस की ये वाली साइड पॉजिटिव होती है और ये वाली नेगेटिव होती है। तो अगर आपसे अगर आपसे कोई बंदा पूछे कि टू और माइनस फाइव पॉइंट कहाँ आएगा, तो आप बोलेंगे कि इसका एक्स कोऑर्डिनेट टू है, इसका मतलब टू इधर आएगा। हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस मेरी कितनी है, टू, और माइनस फाइव है मेरी वर्टिकल डिस्टेंस, तो माइनस फाइव मेरी वर्टिकल डिस्टेंस ये रही। तो दोनों पॉइंट कहाँ पे मिल रहे हैं, यहाँ पे। अगर आप इस पॉइंट को देखेंगे तो ये वाला डिस्टेंस टू है और ये वाला डिस्टेंस माइनस फाइव है। तो वर्टिकल डिस्टेंस जो होता है वो आपका y कहलाता है और हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस जो होता है वो आपका x कहलाता है। कोई दिक्कत? कोई दिक्कत नहीं। तो आपने ये सीखा अभी तक कि जब भी भी आपको y equal to A x plus B देगा या f of x equal to A x plus B देगा, तो वो आपसे पूछेगा कि ये इक्वेशन या ये जो ए एक्स प्लस बी आपका लीनियर पॉलिनोमियल है, ये एक्स एक्सिस को कितने पॉइंट पे काटेगा। तो आप देख रहे हैं एक्स की डिग्री वन है तो ये एक्स एक्सिस को कहाँ काटेगा, केवल एक ही पॉइंट पे। और वो पॉइंट आपका कैसे निकलेगा, zero equal to A x plus B, तो एक्स की वैल्यू कितनी हो गई, माइनस बी अपॉन ए। तो इसका मतलब ये हुआ कि वो पॉइंट आपका, अगर मैं ये स्ट्रेट लाइन खींचूं मान लीजिए, क्योंकि मुझे मालूम है लीनियर पॉलिनोमियल के ग्राफ कैसे बनते हैं, स्ट्रेट लाइन, तो ये आपकी स्ट्रेट लाइन आएगी और ये स्ट्रेट लाइन जो आपके इस पॉइंट को काटेगी, ये वाला पॉइंट होगा आपका माइनस बी अपॉन ए और जीरो। मैंने इसे जीरो इसलिए लिया क्योंकि हमें पता है, हमें पता है कि कोई भी लाइन अगर आपको दी गई है, कोई भी लाइन आपको अगर दी गई है, अगर वो पॉइंट यहाँ पे मौजूद है तो उसका एक्स कोऑर्डिनेट जीरो होगा और वाई का कोई ना कोई कोऑर्डिनेट होगा। और अगर वो पॉइंट हमें एक्स एक्सिस पे दिया है तो उसका कोई एक्स कोऑर्डिनेट होगा लेकिन वाई कोऑर्डिनेट जीरो होगा। तो वही हमने यहाँ पे देखा कि माइनस बी अपॉन जीरो। तो हमें एक चीज़ पता चल गई, हमें एक चीज़ पता चल गई कि हमारा जो y equal to A x plus B है उसका जो ग्राफ होता है वो कैसा होता है, लीनियर। और लीनियर ग्राफ के बाद हमें ये पता है कि वो हमारी एक्स एक्सिस को केवल एक ही जगह काटेगा क्योंकि हमारी एक्स की डिग्री वन है। यहाँ तक कोई दिक्कत? कोई दिक्कत नहीं। तो आप इक्वेशन देख के ये समझ सकते हैं कि मेरा ग्राफ कैसा होगा। अब आइए आप क्वाड्रेटिक की तरफ और इसे समझने की कोशिश करिए कि ये क्या कह रहा है। मैंने बोला y equal to A x square plus B x plus C, ठीक है। हमें मालूम है इसकी डिग्री कितनी है, मैक्सिमम टू, तो इसका मतलब ये कौन सा पॉलिनोमियल है, क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल। यहाँ तक मेरी बात समझ में आई आपको। दूसरी चीज़ हमें ये पता है कि अगर इसकी डिग्री टू है तो इसके दो रूट होंगे, कौन से, अल्फ़ा और बीटा, ठीक। अगली चीज़ हमें ये पता है कि जो ये रूट निकले हैं या जो ये आंसर निकले हैं ये अल्फ़ा बीटा क्या है, ये अल्फ़ा बीटा हैं आपके। जब आप y को ज़ीरो पुट करेंगे तो आपकी x की जो दो वैल्यू निकलेंगी, अब यहाँ पे x की दो वैल्यू क्यों निकलेंगी, क्योंकि यहाँ पे डिग्री टू है, तो x की जो दो वैल्यू निकलेगी वही दोनों वैल्यू होंगी आपकी अल्फ़ा और बीटा, जिसे हम लोग रूट कहते हैं, ठीक। यहाँ तक कोई दिक्कत? कोई दिक्कत नहीं। आगे देखिए, आगे जो ये कह रहा है, जैसे मान लीजिए आपको y equal to A x square plus B x plus C दे रखा है, ठीक है, और हमें मालूम है कि इसमें a, b और c हमारे क्या हैं, कोएफिशिएंट हैं। तो हमें ये देखना है अगर a की वैल्यू पॉजिटिव है, अगर a की वैल्यू पॉजिटिव है या एक्स स्क्वायर का जो कोएफिशिएंट है वो आपका पॉजिटिव है, तो इसका मतलब तो यही हुआ कि जो आपका ग्राफ है वो आपका ऊपर की तरफ खुलेगा, ठीक है। आई बात मेरी समझ में आपको? मतलब आपकी ए की वैल्यू अगर पॉजिटिव होगी तो आपका ग्राफ ऊपर की तरफ खुलेगा। दूसरी चीज़ हमें ये पता रखनी है कि कभी भी क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल होगा तो क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल के जो ग्राफ होंगे वो हमेशा क्या होते हैं, पैराबोला। क्या होते हैं, पैराबोला। इसका मतलब कि आपके क्वाड्रेटिक इक्वेशन के ग्राफ कैसे आते हैं, पैराबोला। और पैराबोला ग्राफ कैसे होते हैं, ऐसे, ठीक। तो आपने जो चीज़ सीखी वो ये सीखी कि अगर y equal to a x square plus b x plus c हमें दिया हुआ है तो a की पॉजिटिव साइन पे हमें ग्राफ ऊपर की तरफ मिलेगा और a की निगेटिव साइन पे हमें ग्राफ नीचे की तरफ मिलेगा। यहाँ तक कोई दिक्कत? कोई दिक्कत नहीं। आगे देखिए, दूसरा हमें ये देखना है कि हमारे रूट कैसे निकलेंगे, ठीक है। तो उसके लिए मैं आपको एक क्वेश्चन लेके देखता हूँ। आपको मान लीजिए दिया है f x equal to x square minus two x minus eight, ठीक है। तो आपसे पूछा है कि find the roots of the equation या find the roots of the polynomial. तो रूट निकालने के लिए हमें मालूम है सबसे पहले हमें y equal to zero put करना होगा, तभी जाके हमारे रियल रूट निकलेंगे। तो ये हो गया x square minus two x minus eight. अब x square minus two x minus eight में फोर टू जा एट होता है और बीच में टू दिया है, तो, तो आप देख रहे हैं x square minus two x minus eight जो है वो आपका निकल के आएगा zero equal to x minus four एक ब्रैकेट में और एक्स माइनस टू एक ब्रैकेट में। कोई दिक्कत? एक्स प्लस टू होगा ये। तो आपने देखा कि आपने x square minus two x minus eight को फैक्टराइज कर दिया स्प्लिटिंग द मिडल टर्म से, और आपको ये निकल के आया। अब अगर x minus फोर और इंटू एक्स प्लस टू हमें दो ब्रैकेट में मिला है तो इसका मतलब तो यही हुआ कि x minus फोर भी जीरो है और x प्लस टू भी जीरो है। यहाँ तक कोई दिक्कत? कोई दिक्कत नहीं। तो आपको ये चीज़ पता चली कि अगर मेरा x minus four equal to zero है तो मुझे x की वैल्यू क्या मिली, चार, और मेरा x plus two equal to zero है तो मुझे x की वैल्यू क्या मिली, माइनस टू। तो आप देख रहे हैं कि ये फोर और माइनस टू जो आपके निकले हैं ये हैं आपके अल्फ़ा और बीटा। इसे ही हम लोग कहते हैं रूट या जीरोज़ ऑफ द इक्वेशन. अब यहाँ पे दो रूट इसलिए निकले क्योंकि हमारा जो एक्स स्क्वायर है वो है आपका डिग्री टू, इसीलिए आपको दो रूट निकल के मिले। कोई दिक्कत? कोई दिक्कत नहीं। आगे देखिए, तो हमें एक चीज़ ये समझ में आई कि जो हमें दो पॉइंट मिले वो x इक्वल टू फोर मिला और x equal to minus two मिला। तो अगर आपको इसे ग्राफ में दिखाना होगा तो आप क्या दिखाएंगे, फोर और जीरो और माइनस टू और जीरो। अब इसमें हमारा y कोऑर्डिनेट जीरो क्यों है, क्योंकि हमने y इक्वल टू जीरो लिया था। कोई दिक्कत? तो ये हम ये बोल सकते हैं कि ये x एक्सिस को एक फोर और जीरो पे काटेगा और एक माइनस टू और ज़ीरो पे काटेगा। इन दो पॉइंट पे हमारी जो इसका ग्राफ बनेगा वो काटेगा। दूसरा, हमें ये मालूम है कि x square plus two x minus eight में आपके एक्स स्क्वायर का कोएफिशिएंट क्या है, वन, और वन क्या है हमारा पॉजिटिव। तो इसका मतलब आपका जो ग्राफ होगा, आपका जो ग्राफ होगा वो कुछ इस टाइप से आएगा। ठीक है, ऊपर की तरफ ग्राफ इसलिए खुला क्योंकि आपका ए पॉजिटिव है और ये एक्स एक्सिस को दो जगह पे काट रहा है और उन दोनों जगह के पॉइंट आपने पता कर लिए और ये दो आपके रियल रूट हैं। अब फोर और जीरो आपका राइट साइड में है तो इसे हम लोग कहेंगे पॉजिटिव रियल रूट, और माइनस टू जीरो हमारा लेफ्ट साइड में है तो इसे हम लोग कहेंगे निगेटिव रियल रूट। कोई दिक्कत आपको यहाँ तक? कोई दिक्कत नहीं। तो जब हमारा ग्राफ बनता है, जब हमारा ग्राफ बनता है तो हम देखते हैं कि ये दो जगह पे, एक यहाँ और एक यहाँ, दो जगह पे ये काट रहा है एक्स एक्सिस को, तो इसका मतलब इसके दो रियल रूट हैं, जिसमें से एक एक्स एक्सिस का पॉजिटिव रियल रूट है और एक एक्स एक्सिस का निगेटिव रियल रूट। अब इसके अंदर एक चीज़ और हमें देखनी है कि हमें कैसे पता चले कि जो हमारे रूट निकले हैं अल्फ़ा और बीटा वो रियल हैं या इमेजिनरी। तो उसके लिए मान लीजिए कि आपको एफ ऑफ एक्स दिया हुआ है a x square plus b x plus c, ठीक है, आपको ये चीज़ दी हुई है और आपसे पूछा गया है कि इसके रूट इमेजिनरी हैं या रियल। तो उसके लिए हम लोग एक चीज़ निकालते हैं डी, और ये डी का मतलब क्या होता है, डिस्क्रिमिनेंट, और इसका डायरेक्ट सा फॉर्मूला है जो आपको अपने दिमाग में रखना है, b square minus four a c. तो डिस्क्रिमिनेंट से हमें पता चलता है कि हमारा जो रूट है वो रियल आएगा या इमेजिनरी। कैसे पता चलता है, देखिए हमने अभी देखा कि d equal to b square minus four a c होता है। अब मुझे इसमें बी ए सी क्या है ये बताने की ज़रूरत नहीं, हमें मालूम है बी ए सी कोएफिशिएंट है जिसमें ए एक्स स्क्वायर का कोएफिशिएंट है, बी एक्स का कोएफिशिएंट है और सी आपका कांस्टेंट है। तो अगर आपका d इक्वल टू जीरो आता है तो आप बोलेंगे कि आपके रूट क्या हैं, रियल हैं और इक्वल है।
ठीक है, अगर आपका d इक्वल टू ज़ीरो आता है तो आपके रूट रियल हैं और इक्वल हैं, और आपको ये भी पता है कि वो दोनों रूट क्या आएंगे, minus b upon two a और minus b upon two a. ये दोनों रूट आपके सीधे निकल आएंगे जो भी आपको इक्वेशन दी गई है। ठीक है, कोई दिक्कत, कोई दिक्कत यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं। तो आपने देखा कि d इक्वल टू ज़ीरो पे आपको रियल और इक्वल रूट मिलते हैं, तो इसको हम लोग कहेंगे अल्फ़ा और अल्फ़ा या बीटा और बीटा, कुछ भी कह सकते हैं, लेकिन हमें ये मालूम है कि दोनों रूट इक्वल आएंगे और वो अल्फ़ा की वैल्यू क्या होगी, minus b upon two a. ठीक है, दूसरा क्वेश्चन जो हमें आता है, अगर हमारा d ग्रेटर देन ज़ीरो आया, अगर हमारा d ग्रेटर देन ज़ीरो आया तो हम लोग बोलते हैं रियल एंड डिस्टिंक्ट रूट। और डिस्टिंक्ट मतलब क्या होता है, डिस्टिंक्ट मतलब कि आपके जो दो रूट आएंगे वो अलग-अलग आएंगे, इसका मतलब अल्फ़ा और बीटा। कोई दिक्कत, कोई दिक्कत नहीं। तो जब आपको d greater than equal to zero दिया रहे तो आप बोल सकते हैं रियल एंड डिस्टिंक्ट रूट्स। ठीक है, कोई दिक्कत। तो इमेजिनरी रूट कब आएंगे? इमेजिनरी रूट आपके तभी आएंगे जब आपका d ज़ीरो के छोटा हो, तब आपको इमेजिनरी रूट देखने को मिलते हैं। ठीक है, अब मैं आपके सामने एक क्वेश्चन लेता हूँ और उसमें हम ये सारी चीज़ें निकालने की कोशिश करते हैं जो मैंने आपको बताया। ठीक है, मान लीजिए कि आपको एफ ऑफ एक्स जो है वो दिया हुआ है x square minus six x plus nine. ठीक है, और हमें ये मालूम है कि एक्स स्क्वायर का कोएफिशिएंट यहाँ पे वन है, तो आपका ग्राफ कैसा खुलेगा, ऊपर की तरफ खुलेगा। इतना चीज़ आपको पता चल गया। दूसरा पॉइंट आपको देखना है कि इसके रूट्स क्या हैं। तो रूट्स के लिए आपने जीरो पुट किया और x square minus six x plus nine put किया, और जब आप इसको सॉल्व करेंगे तो आपको मिलेगा एक्स माइनस थ्री का होल स्क्वायर। ठीक है, जब आपको एक्स माइनस थ्री का होल स्क्वायर मिल जाएगा तो इसका मतलब तो यही हुआ कि zero equal to x minus three एक ब्रैकेट में इंटू एक्स माइनस थ्री एक ब्रैकेट में, क्योंकि आपका एक्स माइनस थ्री के ऊपर होल स्क्वायर लगा है।
तो आपने देखा कि आपको एक x minus three equal to zero से मिल जाएगा एक्स इक्वल टू थ्री और एक x minus three equal to zero से मिल जाएगा आपको एक्स इक्वल टू थ्री। तो आपने देखा कि इसके जो दो पॉइंट आए, इसके जो दो पॉइंट आए वो कौन-कौन से आए, थ्री जीरो और थ्री जीरो, और ये दोनों पॉइंट मेरे ख्याल से सेम है। ठीक है, यहाँ तक आपको मेरी बात समझ में आई। तो जब इसका ग्राफ आप बनाएंगे, जब भी, भी आपके रूट सेम आते हैं तो आपका ग्राफ केवल एक ही जगह पे टच करेगा, और यही पॉइंट जो है ये थ्री जीरो एक है और दूसरा भी थ्री जीरो ही है। ठीक है, कोई दिक्कत आपको यहाँ तक? और ये यहाँ पे टच क्यों किया, क्योंकि ये हमने एक्स कोऑर्डिनेट के पॉइंट निकाले हैं, इसमें y equal to आपका जीरो दिया हुआ है। ठीक, अगली चीज़, तो ऐसे क्वेश्चन पूछेगा वो कि वो एक्स एक्सिस को कहाँ पे काटता है, तो एक्स एक्सिस को कहाँ पे काटता है ये आपने निकाल लिया। अब हमें देखना है कि इसके रूट रियल हैं कि क्या हैं, तो उसके लिए हमने देखा हमें दिया है x square minus six x plus nine. तो आप देखेंगे इसमें ए की वैल्यू आपको वन मिलेगी, बी की वैल्यू माइनस सिक्स मिलेगी और सी की वैल्यू नाइन मिलेगी। ये कैसे मिला? आपने कुछ भी नहीं किया, आपने देखा कि ये सेकंड डिग्री की इक्वेशन है, तो इसकी जनरल फॉर्म क्या होती है, A x square plus B x plus C, और इसी के नीचे आपने ये वाली चीज़ लिख दी सबको साथ में, एक्स स्क्वायर का कोएफिशिएंट एक्स स्क्वायर के साथ माइनस सिक्स एक्स इसको इसके नीचे और प्लस नाइन इसको इसके नीचे। और जब आप मैच कराएंगे तो एक्स स्क्वायर से एक्स स्क्वायर कैंसिल होगा, ए की वैल्यू वन आएगी, एक्स से एक्स कैंसिल होगा, बी की वैल्यू माइनस सिक्स आएगी और सी की वैल्यू नाइन। तो आपको जब इतनी वैल्यू पता चल गई, आपको जब इतनी वैल्यू पता चल गई तो आपको निकालना क्या है, B square minus four A C, जो हमारा डी से निकलता है। तो बी स्क्वायर मतलब सिक्स सिक्स जा thirty six minus four into one four और नाइन थर्टी सिक्स, और thirty six minus thirty six आपको कितना मिल गया, जीरो। तो इसका मतलब हुआ कि आपके डी की वैल्यू क्या आई, जीरो। और डी की वैल्यू जब जीरो आती है तो हमें मालूम है हमारे रूट क्या होते हैं, रियल और इक्वल। कोई दिक्कत? कोई दिक्कत नहीं। तो हमने जो पीछे निकाला था वहाँ पे निकाला था a equal to one, b equal to minus six और सी इक्वल टू नाइन। और मैंने आपको बताया था जब d इक्वल टू जीरो आता है तो हमारे रियल और इक्वल रूट आते हैं। तो ये रियल और इक्वल रूट के लिए मैंने आपको बोला था हम लोग minus b upon two a से भी अपने वो इक्वल रूट निकाल सकते हैं। ठीक है, तो माइनस बी कितना हो गया, माइनस और फिर माइनस सिक्स हो गया आपका six upon two into one, तो टू थ्री जा सिक्स। देखिए आपका तीन आ गया, तो आपको पता चल गया कि आपके जो रूट आएंगे वो इक्वल आएंगे और वो एक्स एक्सिस को कहाँ पे काटेंगे, वो एक्स एक्सिस को आपका थ्री जीरो और थ्री जीरो पे काटेंगे। कोई दिक्कत? कोई दिक्कत नहीं। और एक पॉइंट इसमें और पूछता है, वो पॉइंट आपका पूछता है पैराबोला के वर्टेक्स, पैराबोला का वर्टेक्स। तो वर्टेक्स मतलब क्या होता है, जैसे मैं बोलूँ मेरा ग्राफ कुछ इस टाइप का है, तो इसका सबसे ऊंचा वाला पॉइंट, सबसे ऊंचा वाला पॉइंट जो है उसे हम लोग कहते हैं वर्टेक्स। उसे हम लोग क्या कहते हैं, वर्टेक्स। और इस वर्टेक्स को कैसे निकालते हैं वो आप देख लीजिए। वर्टेक्स इक्वल टू, तो इसमें जो आपका एक्स पॉइंट निकलता है वो निकलता है minus b upon two a से। जो भी आपका वर्टेक्स का एक्स कोऑर्डिनेट निकलेगा, हमें मालूम है किसी भी चीज़ के दो कोऑर्डिनेट लिखे जाते हैं, तो आपके वर्टेक्स का जो एक्स कोऑर्डिनेट निकलेगा वो निकलेगा minus b upon two c. और जो हमें वाई निकालना है, ये जो वाई निकालना है हमें, वो बस हमारा कैसे निकलेगा, जो भी हमें एफ ऑफ एक्स दिया होगा उसमें हम x की वैल्यू क्या पुट कर देंगे, minus b upon two a. कोई दिक्कत? कोई दिक्कत यहाँ तक? उसमें हम लोग क्या पुट कर देंगे, minus b upon two a, ठीक है। तो अब हम आते हैं सीधे इक्वेशन की तरफ और समझने की कोशिश करते हैं कि वो चीज़ क्या लिखी है। जैसे मैं बोलूँ y equal to a x square plus b x plus c. अब अगर कोई मुझसे पूछे कि इसका y intercept क्या होगा, y intercept क्या होगा, तो हम बोलेंगे y intercept मतलब होता है कि ये y axis को कहाँ पे काटेगा। और अगर कोई चीज़ y axis को काट रही है तो इसका मतलब इस वाली लाइन पे जो भी पॉइंट होंगे वो सारे पॉइंट के x coordinate क्या होंगे, जीरो होंगे। तो अगर x coordinate zero होंगे तो आपके y equal to a x square plus b x plus c में अगर मैं x equal to zero put कर दूं तो मुझे y equal to c मिल जाएगा।
कोई दिक्कत? Y इक्वल टू सी मिल जाएगा और आपको ये समझ में आ जाएगा कि वो वाई एक्सिस को कहाँ काटता है। तो इस पॉइंट को आप कैसे दिखाएंगे, जीरो सी, और सी हमारा क्या है, वाई कोऑर्डिनेट। ठीक है, अब आते हैं हम लोग सीधे ग्राफ पे और समझने की कोशिश करते हैं कि इन सारी चीज़ों का क्या मतलब है। देखिए, मैंने आपको एक क्वेश्चन दिया, x square plus four x minus five, ठीक है, और आपको जो इससे आंसर मिला वो मिला कुछ एक्स प्लस फाइव और एक्स माइनस वन। जब आप इसे जीरो पुट करेंगे तो एक्स प्लस फाइव और x minus five minus one को जब आप जीरो के बराबर करेंगे तो आपको मिलेगा x equal to minus five और एक्स इक्वल टू वन। तो आपने एक्स कोऑर्डिनेट के दोनों पॉइंट निकाल लिए, क्या क्या, माइनस फाइव जीरो और वन और जीरो। ये हो गए आपके अल्फ़ा और बीटा रूट, या हम ये कह लें कि ये एक्स एक्सिस को इन दो जगहों पे काटेगा। इतनी चीज़ समझ में आई। दूसरी चीज़ हमें ये ध्यान रखनी है, मैंने अभी बताया आपको कि हमारी एक्स स्क्वायर का कोएफिशिएंट वन है, तो इसका मतलब ग्राफ कैसे खुलेगा, ऊपर की तरफ। तो आपने रूट निकाल लिए, आपने ग्राफ निकाल लिया। अब हमें पता करना है वाई इंटरसेप्ट। तो वाई इंटरसेप्ट के लिए हमें मालूम है कि इस वाली इक्वेशन में x इक्वल टू जीरो अगर हम पुट कर देंगे तो हमें वाई इंटरसेप्ट पता चल जाएगा। तो वो पता कैसे चलेगा, देखिए y equal to x square plus four x minus five दिया है और आपसे कोई वाई इंटरसेप्ट पूछ रहा है तो आप x की वैल्यू जीरो पुट करेंगे तो आपको मिल जाएगा y equal to minus five. और ये y equal to minus five को आप ग्राफ में कैसे दिखाएंगे, जीरो, एक्स कोऑर्डिनेट जीरो और y coordinate आपका माइनस फाइव। ठीक है, कोई दिक्कत यहाँ तक? कोई दिक्कत नहीं। ये तो हो गई इसकी बात। अब आती है बात इसके d की। तो d मालूम है हमें b square minus four a c होता है, और जब आप इसमें देखेंगे तो फोर फोर जा sixteen minus four into c की वैल्यू कितनी है, माइनस फाइव। तो ये हो गया sixteen plus four plus five nine, ठीक है, सिक्सटीन, और ये हो गया फोर फाइव जा ट्वेंटी, ये इंटू में है यहाँ पे। तो b square minus four a c four five जा ट्वेंटी, और इंटू माइनस फाइव हो जाएगा आपका, तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा और ये आ जाएगा आपका छत्तीस। और छत्तीस आपको मालूम है कि छत्तीस जो है आपका वो डी जो है वो जीरो से बड़ा है। जो हमारी डी की वैल्यू छत्तीस आई वो जीरो से बड़ी आ रही है, और जीरो से बड़ी आने के कारण, जीरो से बड़ी आने के कारण इसके जो रूट हैं वो रियल और डिस्टिंक्ट हैं। और हमने अभी देखा वो रियल और डिस्टिंक्ट रूट क्या थे, वन और जीरो और माइनस फाइव और जीरो, जो एक्स एक्सिस को दो जगहों पे काट रहे थे। यहाँ तक मेरी बात समझ में आई। और अगला हमें ये समझना है वर्टेक्स। तो वर्टेक्स के लिए मैंने आपको बताया कि आपको x square plus four x minus five अगर दिया हुआ है तो वर्टेक्स का एक्स कोऑर्डिनेट क्या होगा, minus b upon two a, और ये क्या निकल के आएगा, माइनस फोर अपॉन टू, तो आपको क्या मिला, माइनस टू। तो आपके वर्टेक्स का जो एक्स कोऑर्डिनेट है वो क्या है, माइनस टू। अब देखिए तो x square plus four x minus five में आपको जो वर्टेक्स है उसका एक पॉइंट मिल गया माइनस टू। तो वाई वर्टेक्स का वाई पॉइंट कैसे निकालें, तो हमें बस क्या करना है, एफ ऑफ माइनस टू निकालना है। ये हमारा एफ ऑफ एक्स होता है, तो एफ ऑफ एक्स में एफ ऑफ माइनस टू अगर आप निकालेंगे तो माइनस टू का स्क्वायर कितना हो जाएगा, चार। इस वाले में पुट कर रहा हूँ मैं, ठीक है। माइनस टू का स्क्वायर कितना हो गया, चार, और फोर इंटू माइनस टू कितना हो गया, माइनस एट, और ये हो गया माइनस फाइव। तो आपको यहाँ से मिल जाएगा माइनस नाइन। तो आपका जो ये वाला कोऑर्डिनेट आया वो आया आपका माइनस नाइन। तो आपने सारी चीज़ें निकाल ली और आपने देखा कि x square, x square plus four x minus five का अगर ग्राफ बनेगा तो कुछ इस टाइप से बनेगा। ध्यान से देखते रहिए आप, ठीक है। और आपको यहाँ पे एक पॉइंट मिला वन और ज़ीरो, यहाँ पे एक पॉइंट मिला माइनस फाइव और ज़ीरो, दो पॉइंट पे कट करेंगे। और दूसरा आपको जो इसकी वर्टेक्स मिली वो हमें क्या मिली थी, माइनस टू और माइनस नाइन।
और हमें जब भी भी आप कोई ग्राफ या जो मतलब पैराबोला बनाते हैं उसके बीच में से एक लाइन जाती है, इस लाइन को हम लोग कहते हैं एक्सिस। तो आपसे एक्सिस अगर कोई पूछे कि एक्सिस क्या है, तो जो भी आपका वर्टेक्स आता है उसका एक्स कोऑर्डिनेट जो है वो एक्सिस कहलाता है। तो यहाँ पे एक्सिस क्या होगा, x equal to minus two, x equal to minus two. तो आपको एक्सिस ऑफ सिमेट्री निकालने आ गया, वर्टेक्स निकालने आ गया, आपको निगेटिव रूट निकालने आ गया और वाई इंटरसेप्ट निकालने आ गया। तो आपका वाई इंटरसेप्ट इसमें क्या निकला था, आपका वाई इंटरसेप्ट निकला था y equal to minus five. तो इसका मतलब ये वाई एक्सिस को कहाँ पे काटेगा, जीरो और माइनस फाइव पे, ठीक है। और एक क्वेश्चन आपसे कभी-कभार और पूछ लेता है, और वो क्वेश्चन क्या पूछता है, देखिए, find the maximum and minimum of f x equal to minus two x square plus twelve x. तो आपसे अगर ये पूछ रहा है कि f x minus two x square plus two x का मैक्सिमम या मिनिमम बताओ, तो आपको बस करना कुछ भी नहीं है, इसमें आपको वर्टेक्स निकालना है। और वर्टेक्स आपका कैसे निकलता है, एक्स कोऑर्डिनेट होता है उसका minus b upon two a, और जो ये minus b upon two a निकलेगा उसे हम एफ ऑफ एक्स की जगह पे पुट कर देंगे। आपको मैं ये चीज़ बता के दिखाता हूँ, देखिए आप इसकी तरफ। हमें दिया है minus two x square plus twelve x, तो हमें मिल गया ए की वैल्यू माइनस टू और बी की वैल्यू ट्वेल्व और सी की वैल्यू जीरो। और जब मैं minus b upon two a करूँगा तो मुझे एक्स कोऑर्डिनेट मिलेगा, जो मुझे क्या मिलेगा, twelve upon minus twelve upon two into minus two कितना हो गया, माइनस फोर, तो आपको मिल गया थ्री। तो इसका मतलब ये हुआ कि आपका जो वर्टेक्स आया है उसका जो एक्स कोऑर्डिनेट है वो तीन है। अब हमें वाई कोऑर्डिनेट कैसे पता चले, तो हमें क्या क्वेश्चन दिया था, minus two x square plus twelve x, और ये हमें मालूम है एफ ऑफ एक्स के बराबर है, तो हमें निकालना क्या है, f of three. F of three कैसे निकलेगा आपका, माइनस टू इंटू थ्री का स्क्वायर कितना हो गया, nine plus twelve into three, और यहाँ से आपका आंसर आ जाएगा अट्ठारह। तो आपने देखा ये आ गया अट्ठारह। तो तीन हो गई आपकी मिनिमम वैल्यू और अट्ठारह हो गई आपकी मैक्सिमम वैल्यू। कोई दिक्कत यहाँ तक?
कोई दिक्कत नहीं। तो कभी भी आपको अगर कोई चीज़ a x square plus b x plus c के फॉर्म में दी गई है तो इसमें सबसे पहले आप ए का पॉजिटिव या निगेटिव चेक करेंगे। दूसरा वाई इंटरसेप्ट के लिए कि ये वाई को कहाँ पे काटेगा, उसमें एक्स जीरो पुट करेंगे तो आपको सी मिलेगा। तीसरा, आपको अगर रूट निकालने हो एक्स के कि वो एक्स एक्सिस को कहाँ काटती है या उसके रियल रूट क्या है, तो आप y equal to zero put करते हैं और या f of x equal to zero put करते हैं, और इससे आप इसके रूट्स निकालते हैं और वही इनके रियल रूट होते हैं। और सबसे लास्ट मैंने बताया था कि d अगर greater than equal to zero हुआ तो आपको रियल इक्वल रूट मिलेंगे या रियल और डिस्टिंक्ट रूट मिलेंगे। यहाँ तक कोई दिक्कत? कोई दिक्कत नहीं। तो अब हम क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं और देखने की कोशिश करते हैं कि इन क्वेश्चनों में क्या लिखा गया है। ठीक है, आइए। तो कल पिछले पार्ट में हमने दो चीज़ें पढ़ ली थी, अब हम तीसरे पार्ट पे आते हैं। देखिए ये क्वेश्चन क्या बोल रहा है। ये क्वेश्चन बोल रहा है कि आपको इस ग्राफ में, आपको इस ग्राफ में ये बताना है कि कौन सा लीनियर पॉलिनोमियल है और कौन सा क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल है। तो हमें मालूम है लीनियर पॉलिनोमियल की डिग्री वन होती है, इसका मतलब उसका सॉल्यूशन केवल एक होना चाहिए, और क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल की डिग्री टू होती है तो उसके सॉल्यूशन दो होने चाहिए या उसके दो रियल रूट निकलने चाहिए। तो आप देख रहे हैं कि आपका पहला वाला जो ग्राफ है, आपका जो पहला वाला ग्राफ है वो आपका क्या हो जाएगा, क्वाड्रेटिक, क्योंकि ये दो जगह पे आपके एक्स एक्सिस को काट रहा है। ये एक्स एक्सिस को एक जगह पे काट रहा है तो ये हो गया लीनियर। ये एक्स एक्सिस को एक, दो और तीन, तीन जगह पे काट रहा है तो ये हो गया आपका क्यूबिक पॉलिनोमियल, इसकी डिग्री तीन है। और जो सबसे लास्ट जो आपको क्वेश्चन दिया गया है, जो सबसे लास्ट आपको क्वेश्चन दिया गया है उसमें आपसे ये बस पूछा गया है कि ये पैराबोला है और ये भी पैराबोला है, पहला और चौथा, और ये ऊपर की तरफ खुल रहा है, तो इसका मतलब इसके ए की वैल्यू क्या है, पॉजिटिव, और इसके ए की वैल्यू क्या है, निगेटिव। यहाँ तक कोई दिक्कत? और हैं दोनों ही आपके क्वाड्रेटिक। ठीक, आगे देखिए अगला क्वेश्चन जो आपके सामने आया उसमें आपसे ये पूछा जा रहा है, उसमें आपसे ये पूछा जा रहा है कि अगर आपको इस टाइप का ग्राफ दिया गया है, अगर आपको इस टाइप का ग्राफ दिया गया है और आपसे पूछा जा रहा है कि ए बी सी जो कोएफिशिएंट हैं वो ग्रेटर देन ज़ीरो हैं, स्मॉलर देन ज़ीरो हैं, क्या है?
मेरी बात बहुत ध्यान से समझिएगा। यहाँ पे ये आपसे ए, बी और सी इनको ग्रेटर या स्मॉलर, ग्रेटर या स्मॉलर, ग्रेटर या स्मॉलर जीरो से पूछा जा रहा है, ठीक है। और हमें मालूम है कि जो मिडल पॉइंट होता है वो आपका जीरो जीरो होता है, ठीक है। तो आइए हम लोग इसकी तरफ बढ़ते हैं और समझने की कोशिश करते हैं। तो अगर पहला वाला ग्राफ, अगर पहला वाला ग्राफ मेरा उप नीचे की तरफ खुल रहा है तो इसका मतलब मेरी ए की वैल्यू क्या होगी, निगेटिव। ए की वैल्यू मेरी क्या होगी, निगेटिव। और ए की वैल्यू निगेटिव होने का मतलब ये हुआ कि आपका ए क्या होगा, स्मॉलर देन जीरो। आपने ए निकाल लिया। अब आते हैं हम लोग सी की तरफ। तो मुझे मालूम है सी हमें कैसे देखना है। सी का पॉइंट जो है, जैसे हमें y equal to A x square plus b x plus c दे दिया, मान लीजिए, अगर मैं इसमें x equal to zero put कर दूं तो मुझे मिल जाएगा y equal to सी। और ये y equal to सी का मतलब ये हुआ कि जो आपका ग्राफ है, इस ग्राफ में वो वाला पॉइंट आपका कहाँ पे आएगा, इस पे। कहाँ पे आएगा, इस वाली लाइन पे, क्योंकि हमने y coordinate निकाला है। तो ये जो हमारा ग्राफ है, हमें बस इसमें ये देखना है कि ये y point को कहाँ पे काट रहा है और वही आपका c point होगा। तो आप देख रहे हैं कि अगर ये लाइन और ये लाइन मेरी x और y है तो मेरे y point को ये कहाँ पे काट रहा है, मेरे y point को ये p पे काट रहा है। कहाँ पे काट रहा है, p पे काट रहा है। कोई दिक्कत आपको यहाँ तक? और ये P point जो है, ये बताइए आपकी y की वैल्यू पॉजिटिव है या निगेटिव। तो आपको मालूम है कि y axis zero से ऊपर की तरफ पॉजिटिव होती है और जीरो से निगेटिव नीचे की तरफ निगेटिव। तो आपके P की वैल्यू क्या आएगी, पॉजिटिव। और अगर P की वैल्यू पॉजिटिव आई तो इसका मतलब C की वैल्यू क्या आएगी, पॉजिटिव। कोई दिक्कत? तो हमने ये चीज़ कैसे निकाली, हमने ये चीज़ निकाली y equal to A x square plus b x plus c में हमने x की वैल्यू जीरो पुट कर दी और y equal to सी देख लिया। तो इसी को हमने पढ़ा था y intercept, कि वो y को कहाँ पे काटता है। तो y को ये कहाँ पे काट रहा है, p की जगह पे। Y को ये कहाँ पे काट रहा है, p की जगह पे। और p हमारा जीरो से ऊपर है तो इसका मतलब c की वैल्यू क्या हो गई, पॉजिटिव। नीचे की तरफ खुल रहा है तो a की वैल्यू क्या हो गई, निगेटिव। यहाँ तक कोई दिक्कत?
तो ये हैं कोएफिशिएंट जिनकी आपको पॉजिटिव और निगेटिव पता चल जाते हैं। दूसरा हमें ये देखना है कि बी कैसे निकले, बी हमारा कैसे निकले। तो हमें बस इसमें ये देखना है कि बी निकालने के लिए हमें चेक करना है वर्टेक्स। क्या चेक करना है? वर्टेक्स। और वर्टेक्स क्या होता है? हर चीज़ का सबसे ऊपर वाला पॉइंट, सबसे ऊपर वाला पॉइंट, जहाँ पे जो भी ग्राफ होगा उसका सबसे ऊपर वाले पॉइंट को हम लोग क्या कहते हैं? वर्टेक्स। तो आपके बी के लिए अगर मैं पूछूं, अगर आपके बी के लिए मैं पूछूं कि इसके अंदर आपका वर्टेक्स कहाँ पे है, तो आप बोलेंगे वर्टेक्स है ए पॉइंट पे। कहाँ पे है? ए पॉइंट पे। और ये जो ए पॉइंट है आपका, इसका एक्स कोऑर्डिनेट क्या है? Minus b upon two a. तो आपने क्या लिखा? Minus b upon two a. अब आप मुझे बता सकते हैं कि ये minus b upon two a मेरा एक्स कोऑर्डिनेट है, क्या ये मेरा पॉजिटिव है या निगेटिव? तो आपको ये पता है कि minus b upon two a जो लिखा गया है वो चीज़ आपकी एक्स कोऑर्डिनेट को दर्शाती है। और मैंने आपको बताया कि एक्स कोऑर्डिनेट होती है हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस। तो इसमें आपकी हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस क्या है? ए पॉइंट की, ए पॉइंट की हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस है ये, और वर्टिकल डिस्टेंस है ये। तो इसका मतलब जो ये वाली लाइन है ये है आपकी minus b upon two a, और जो ये वाली लाइन है वो है आपकी minus d upon four a, जो यहाँ पे दिया हुआ है। तो minus b upon two a आपका होने के कारण आप देख रहे हैं ये जीरो से राइट साइड में है, तो जीरो से राइट साइड में होने के कारण आपका minus b upon two a zero से बड़ा आएगा कि नहीं आएगा? तो आपका काम ख़त्म हो गया। आपने ये देख लिया कि minus b upon two a is greater than zero, तो इसका मतलब minus b is greater than zero. कोई दिक्कत यहाँ तक? तो इसका मतलब b is smaller than zero. ठीक है, कोई दिक्कत आपको यहाँ तक? तो आपको कभी भी ए बी सी, जैसे मान लीजिए अब हम दूसरे क्वेश्चन पे आते हैं और इसको समझने की कोशिश करते हैं। सबसे पहले तो आपका ग्राफ ऊपर की तरफ खुल रहा है, तो इसका मतलब तो यही हुआ कि आपकी ए की वैल्यू क्या है, पॉजिटिव, काम ख़त्म। सी के लिए हमें देखना है कि ये वाई कोऑर्डिनेट को कहाँ पे काटता है, तो वाई कोऑर्डिनेट को ये कहाँ पे काट रहा है, पी पे, पी पे काट रहा है। अब आप मुझे बताइए कि वाई कोऑर्डिनेट जो है पी का वो पॉजिटिव में है कि निगेटिव में। अब पी पॉइंट मेरा वाई कोऑर्डिनेट में नीचे की तरफ आ रहा है, तो मेरी सी की वैल्यू क्या होगी, निगेटिव।
यहाँ तक कोई दिक्कत? और बी के लिए हमने देखा कि हमें क्या देखना होता है, वर्टेक्स। तो इसका वर्टेक्स क्या है, ए। इसका वर्टेक्स क्या है, ए। और ए का जो माइनस बी अपॉन टू है वो है एक्स कोऑर्डिनेट। अब आप मुझे बता सकते हैं इस ए का एक्स कोऑर्डिनेट पॉजिटिव है या निगेटिव? तो आप देखेंगे ए पॉइंट की हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस क्या है, ए पॉइंट की हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस है ये, तो इसका मतलब ये वाली लाइन है, ठीक है। तो आप देख रहे हैं ये पॉजिटिव होती है, तो इसका मतलब ये हुआ कि minus b upon two a is greater than zero. और जब भी, भी आपका minus b greater than zero आता है तो आप ये समझ जाइए कि b is smaller than zero होगा, ठीक है। तो आप किसी भी ग्राफ में तीनों चीज़ निकाल सकते हैं और उन तीन चीज़ के लिए आपको पहले तो ग्राफ ऊपर है या नीचे है उससे ए पता करेंगे। उसके बाद आप वाई कोऑर्डिनेट को वो वाला ग्राफ का जो पैराबोला है वो कहाँ काट रहा है, जैसे यहाँ पे पी पे काट रहा है, उसको चेक करेंगे कि वो वाई का पॉजिटिव है या निगेटिव है। तीसरा, हमें जो वर्टेक्स है उसके एक्स कोऑर्डिनेट देखना है कि वो पॉजिटिव एक्स एक्सिस पे लाई कर रहा है या निगेटिव एक्स एक्सिस पे लाई कर रहा है। अगर पॉजिटिव एक्स एक्सिस पे लाई कर रहा है तो इसका मतलब उसके minus b upon two a की वैल्यू जीरो से बड़ी होगी, और अगर निगेटिव एक्स एक्सिस पे लाई कर रहा है तो उसके minus b upon two a की वैल्यू जीरो से छोटी होगी। तो हम दूसरे वाले पॉइंट का जो मैंने आपको बताया उसका आंसर मैं आपको दिखाता हूँ कि आपको आंसर कैसे लिखना है। तो देखिए इन्होंने बोला we find y equal to x square plus represent parabola opening upward. तो ओपनिंग अपवर्ड के कारण therefore a is greater than zero. दूसरा, the vertex of the parabola is in fourth quadrant, vertex of the parabola is in fourth quadrant, ये हमारा फोर्थ क्वाड्रेंट है, ठीक है। इसको हम लोग, ये फर्स्ट क्वाड्रेंट होता है, ये सेकंड क्वाड्रेंट होता है, ये थर्ड क्वाड्रेंट होता है और ये फोर्थ क्वाड्रेंट होता है। तो आप फोर्थ क्वाड्रेंट में आपका ए पॉइंट लाई कर रहा है, ठीक है। तो इन्होंने क्या बोला, इन्होंने बोला the vertex of the parabola is in fourth quadrant, therefore minus b upon two a is greater than zero. और वो ग्रेटर देन जीरो क्यों है, क्योंकि आपका एक्स कोऑर्डिनेट फोर्थ क्वाड्रेंट में पॉजिटिव होता है, तो minus b is greater than zero के कारण आपको b is smaller than zero मिल गया। कोई दिक्कत यहाँ तक? कोई दिक्कत नहीं। तीसरा, हमें बी की वैल्यू पता चल गई, ए की वैल्यू पता चल गई। सी के लिए ये लोग बोलते हैं, देखिए यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, cuts the y axis at P. C के लिए आपको पी पॉइंट चेक करना है और पी पॉइंट चेक करने पे आपको देखने को मिलेगा कि जो आपका पी पॉइंट है वो वाई कोऑर्डिनेट में नीचे की तरफ आ रहा है, तो नीचे की तरफ आने के कारण आपको c is smaller than zero मिलेगा। यहाँ तक कोई दिक्कत आप लोगों को? कोई दिक्कत नहीं। आगे देखिए, अगला क्वेश्चन जो आपके सामने रखा गया है वो इन्होंने रखा है find the zeros of the quadratic polynomial. आपको पहले तो पता करना है इसके जीरोज़, ठीक है, आपको इस क्वाड्रेटिक इक्वेशन के जीरोज़ पता करने हैं। और दूसरा इन्होंने बोला है verify the relationship between zeros and coefficient. तो मैंने आपको बताया था कि अल्फ़ा बीटा जो निकलता है उसका छोटे वाले ए बी सी के साथ जो रिलेशन होता है वही चीज़ आपको इसमें दर्शानी है। और दूसरा मैंने आपको ये चीज़ बताई थी कि कभी भी आपके जो न, जो भी आपका इक्वेशन आता है उसको सबसे पहला काम आपका ये है कि आपको फैक्टराइज आना चाहिए, क्योंकि क्वाड्रेटिक इक्वेशन में आपकी डिग्री टू होती है तो रूट दो निकलते हैं, तो इसीलिए जब तक आप उस इक्वेशन को फैक्टराइज नहीं करेंगे तब तक आपको रूट का जानकारी नहीं होगी। तो देखिए इस क्वेश्चन को इन्होंने कैसे किया, और आप ध्यान से देखेंगे तो आपको देखिए सबसे पहले इन्होंने जो भी इक्वेशन दी है उसे इन्होंने लिख दिया, ठीक, यहाँ पे इन्होंने लिख दिया, ये रहा। इसके बाद इन्होंने b square minus a c जो आपको दिख रहा है उसे इन्होंने खोल दिया। खोलने का मतलब कि उस ब्रैकेट को इन्होंने खोल दिया, और ब्रैकेट खोलने का मतलब यह हुआ कि आपका x का इंटू दोनों में होगा। अब हमें कुछ ऐसा करना होगा, होता है कि आपके जो टर्म होते हैं वो ब्रैकेट के अंदर वाले सेम आ जाए। तो आप अगर ए बी एक्स स्क्वायर और बी स्क्वायर एक्स में कॉमन देखेंगे तो बी एक्स बाहर निकलेगा और आपको ए एक्स प्लस बी मिलेगा। अब ये जो ए एक्स प्लस बी है यही आपको इस तरफ भी मिलना चाहिए। अगर वो मिल जाता है तो आप देखते हैं एक ए एक्स प्लस बी और एक बी एक्स माइनस सी आपका आ जाता है। तो पहला काम आपका यही होता है कभी भी कि आपको चीज़ को फैक्टराइज करना है। तो फैक्टराइज करके जो चीज़ आप लाए हैं वो चीज़ आप लाए हैं ये f x equal to a x plus b और बी एक्स माइनस सी। दूसरा काम, जब भी, भी आपको जीरोज़ निकालने होते हैं तो आपने देखा जीरोज़ कैसे निकलते हैं, f of x equal to zero से। तो आपने ए एक्स प्लस बी और बी एक्स माइनस सी को किसके बराबर पुट कर दिया, जीरो के बराबर। दोनों ब्रैकेट में है तो इसका मतलब ए एक्स प्लस बी भी जीरो हो सकता है और बी एक्स माइनस सी भी जीरो हो सकता है। तो इससे आपको एक्स की वैल्यू मिल जाएगी और दूसरे एक्स की वैल्यू मिल जाएगी। यहाँ तक आपको मेरी बात समझ में आई। और आपने देखा कि आपको ऐसे क्वेश्चन में क्या करना है, पहले फैक्टराइज करना है, उसके बाद जीरोज़ निकालने के लिए f of x equal to zero put करना है और उससे हमें दो नम दो फैक्टर निकाल लेने हैं। तो ये minus b a b by a और सी बाई बी जो आपका आया वो आया आपका अल्फ़ा और बीटा। यहाँ तक आपको मेरी बात समझ में आई।
अगर यहाँ तक आपको मेरी बात समझ में आ गई तो देखिए अब इन्होंने क्या किया, सबसे पहले इन्होंने अल्फ़ा प्लस बीटा किया। आपको मालूम है क्वाड्रेटिक इक्वेशन के लिए, क्वाड्रेटिक इक्वेशन के लिए हमें मालूम है alpha plus beta equal to minus B upon A होता है और alpha beta equal to C upon A होता है। अब यही चीज़ आपको यहाँ पे चेक करनी है। तो आपको अल्फ़ा क्या दिया हुआ है, आपको अल्फ़ा यहाँ पे मिला है माइनस बी अपॉन ए और आपको बीटा क्या मिला, सी अपॉन बी। तो आप माइनस बी अपॉन ए और सी अपॉन बी को जो भी जोड़ेंगे, जो भी चीज़ आएगी वो चीज़ आप इसमें चेक करेंगे माइनस बी अपॉन ए से। दूसरा अल्फ़ा बीटा अगर हमें दिया हुआ है तो हमें क्या करना होगा, माइनस बी अपॉन ए और सी बाई बी को इंटू करना होगा। तो जब आप देखेंगे तो आपको मिलेगा अल्फ़ा प्लस बीटा क्या हो गया, माइनस बी अपॉन ए और सी अपॉन बी, और अल्फ़ा बीटा क्या हो गया, माइनस सी अपॉन ए। अब इन्होंने क्या चेक किया, तो इन्होंने देखिए ये चेक किया, मैं आपको बताता हूँ। अगर आप इसको बहुत ध्यान से देखेंगे तो इसमें आपको ए की वैल्यू मिलेगी ए बी, जो है हमारा एक्स स्क्वायर का कोएफिशिएंट ए बी, और बी की वैल्यू जो हमें मिलेगी वो मिलेगी B square minus A C, जो है हमारा एक्स का कोएफिशिएंट, और सी की वैल्यू मुझे मिलेगी माइनस बी सी। यहाँ तक मेरी बात समझ में आई। और ये हमने कैसे निकाला, हमने कुछ भी नहीं किया, हमने बस इसको किससे मैच करा दिया, A x square plus B x plus C से। तो यहाँ से हमें ए बी और सी मिल गया, ठीक है। और बस आपको बस यही करना है लास्ट में, जो आपके अल्फ़ा प्लस बीटा की वैल्यू आई होगी वही वैल्यू आपके माइनस बी अपॉन ए की आई होगी, जो हमने अभी पीछे निकाला, और यही इस क्वेश्चन में करा जाता है। कोई दिक्कत? आगे आइए। तो जो मैंने आपको चीज़ बताई A x square plus B x plus C, और इसमें मैंने आपको बताया अल्फ़ा प्लस बीटा जो होता है वो माइनस बी अपॉन ए होता है और अल्फ़ा बीटा जो होता है वो सी अपॉन ए होता है। तो आपसे कोई पूछे कि इसे लिखेंगे कैसे, तो आपको मालूम है बी जो है वो मेरा क्या है, coefficient of x, coefficient of x हमें मालूम है कोएफिशिएंट ए बी और सी हैं, तो एक्स का कोएफिशिएंट क्या है, बी। तो आप लिखेंगे alpha plus beta equal to Minus coefficient of x upon a क्या है, कोएफिशिएंट ऑफ एक्स स्क्वायर। तो ये चीज़ यहाँ पे लिखी है। तो आप इस तरीके से आंसर लिख सकते हैं जिसके लिए मैंने आपको ये चीज़ दी, ठीक है। अगला क्वेश्चन जो है।